Udan Competition Classes की तरफ से आपके लिए क्रिया का सेट पेपर लेकर आए हैं, जिसमें कि पहला क्वेश्चन है, इनमें से तत्कालिक वर्तमान का उदाहरण कौन सा है? पहला ऑप्शन वह जाता है, दूसरा वह जा चुका है, तीसरा वह जा रहा है, चौथा वह जाता होगा। तो इसका हो जाएगा तीसरा ऑप्शन वह जा रहा है। अगला प्रश्न, कर या कर के प्रत्ययों का प्रयोग होता है। पहला ऑप्शन अकर्मक क्रिया में, दूसरा प्रेरणार्थक क्रिया में, तीसरा संयुक्त क्रिया में, चौथा पूर्वकालिक क्रिया में। तो इसका चौथा ऑप्शन हो जाएगा पूर्वकालिक क्रिया। अगला प्रश्न, काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण। तीसरा ऑप्शन क्रिया। अगला प्रश्न, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? वे महाशय अभी अभी आए हैं। मैं आजकल खूब पढ़ता हूँ। तीसरा ऑप्शन वह अच्छा लिखता है। चौथा ऑप्शन मोहिका बहुत खाती है। इसका हो जाएगा पहला ऑप्शन वे महाशय अभी अभी आए हैं। अगला प्रश्न, किस वाक्य में भूतकाल में नहीं है? किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है? पहला ऑप्शन वह पढ़ रहा था, दूसरा उसने पढ़ाई की थी, तीसरा वह पढ़ने वाला है, चौथा उसने पढ़ाई कर ली थी। तो इसका हो जाएगा तीसरा ऑप्शन वह पढ़ने वाला है। अगला प्रश्न, किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? पहला ऑप्शन उसने फल खा लिए थे, दूसरा ऑप्शन मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, तीसरा ऑप्शन अचानक बिजली कौंध उठी, चौथा ऑप्शन कल वे आने वाले थे। तो इसका हो जाएगा दूसरा ऑप्शन मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ। अगला प्रश्न, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? पहला ऑप्शन उसने पुस्तक पढ़ी, दूसरा ऑप्शन उसने पुस्तक पढ़ी है, तीसरा ऑप्शन उसने पुस्तक पढ़ी थी, चौथा ऑप्शन उसने पुस्तक पढ़ी होगी। तो इसमें पहला हो जाएगा उसने पुस्तक पढ़ी। अगला प्रश्न, किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? पहला ऑप्शन कुशल हंसता है, दूसरा आशीष कार चलाता है, तीसरा पुलिस ने चोर चोर को पकड़ लिया। यहाँ पर गलत प्रिंट हो गया, चोर नहीं होगा, पुलिस ने चोर को पकड़ लिया। भोलू का भोलू को दवा पिलाओ। पहला ऑप्शन कुशल हंसता है। अगला प्रश्न, किसी अन्य शब्द पर निर्भर नहीं रहने वाली धातु कहलाती है। मूल, अकर्मक, सकर्मक, यौगिक। पहला हो जाएगा मूल। अगला, कृदंत क्रिया प्रभावित होती है। पहला ऑप्शन पुरुष से, लिंग पुरुष से, लिंग वचन से, वचन पुरुष से। तीसरे में तीसरा हो जाएगा लिंग वचन से। इसी प्रकार ये सेट आपका खत्म होता।